जै मातादी दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल अमरिता एस्टो में और आज की स्टूडियो में मैं बात करने वाली हूँ मंगल के राशी परिवर्दन के द्वारा जो आने वाले 55 दिन है वो आपके लिए कैसे होने वाले हैं अब इन तक मंगल थे व्रशब राशी में गुरू प्रस्पती के साथ लेकिन अब 36 अगस्त को मंगल का राशी परिवर्दन होने वाला है और ये मंगल का राशी परिवर्दन लगभग 55 दिनों तक एक ही राशी में मंगल रहेंगे तो इन राशी परिवर्दन का जो प्रभाव है जो मंगल है इ गुम्राशी के स्वामी होते हैं शनी दे और अभी तक मंगल कहां भी राजमन थे आपके चौथे घर में बैठे हुए थे जहां गुरू ब्रसपती भी थे गुरू के साथ मंगल की योती थी लेकिन 26 अगस्त को मंगल आपके पंचम भाव में आ जाएंगे और 26 अगस्त से 20 अ मंगल की चीज़ों में कारक है क्या है मंगल जो है सबसे अधिक एनर्जी देने वाले आपके पास जो संपति आती है वो मंंगल है जो पर्पकर्टी है वो मंगल है आत्म विश्वास जो confidence हमारा होता है वो मंगल देते हैं बहुत अधी confidence देते हैं कभी कभी over confident भी कर देते हैं अब सेना यूद क्योंकि मंगल एक योधा है तो जो सेना यूद और पुलिस में जाने वाले लोग है मंगल का मजबूत होना बहुत जरूर होता है जिनका मंगल मजबूत है वो सेना विभाग में जाते हैं पुलिस में जाते हैं पुलिस में जाते हैं आर्मी मुगी इसमें जाते हैं और ये बिजली का डेपार्टमेंट बिजली भी क्या है मंगल गे और पराकर्ण है प्रशासनी के सेवा और साथ में छोटे भाईवे हैं ये भी मंगल है तो मंगल एक ऐसी एनरजी देनी वाले जो हैं जो व्यक्ति के अंदर एक योध्धा पोद्पन्न करते हैं एक योध्धा बनाते हैं व्यक्ति को ऐसी शक्ति उनके अंदर होती है जिनके ये मंगल मजबूत होता है और साथ में मंगल का ये राशी पजबतन होने जा रहा है बुद्ध की राशी में बुद्ध की राशी में बुद्धो और मंगल में कैसे तो मित्रता है नहीं लेकिन यहां भी क्या होगा पंचम भाव में मंगल आएंगे पंचम भाव क्या होता है भाव होता है प्रेम, भाव होता है शिक्षा का, फाउट्छम भाव होता है संतान का、 और हमारे पूर्वजन्म का। मंगल यहाँ 50 प्रस्पन दिन बैठ कर आपके 3 भावों कर दृस्टी डालेंगे, मंगल की दृस्टी बड़ी कमाल वहोती है。 अब मंगल की द्रस्टी होगी एक तो आपके एस्टम भाव पर होगी यहां दूसरी आपके ग्यारवे भाव पर होगी सीधी द्रस्टी जो की लाव का भाव है और तीसरी द्रस्टी होगी आपके बारवे भाव पर तो इन द्रस्टियों का महत्व क्या होगा तो सबसे पहली चीज़ है ज्यारवा भाव लाब का भाव है जहां मंगल की सीधी द्रष्टी जा रही है यह मैं आपके बिल्कुल कोँगे कि लाब की उमीदें आप बिल्कुल बनाता रखे आपको लाब मिलेगा अच्छी विज्ट आपको मिलेंगे प्रॉपटी से आपको धन प्राफ्त हो क्योंकि यूद्ध निप्टान है। वैसे ही ऐसा उतावलापन देता है कि इस काम को तो करके ही पीछे चोड़ना है। और मंगल आपके दो भाव के कारफ हैं, आपके दो भाव के स्वामी हैं तीसरा भाव जो छोटे भाव हैं का यात्रा का भाव है और आपके hard work का भी भाव है और आपके दसम भाव के स्वामी है जो करियर का भाव होता है अब ऐसी स्थिती परिस्थिती यहां बन गई है कि मंगर आपको ऐसा एक energy देंगे ऐसा काम करने की हिम्मत भी देंगे कि आप हर डटकर काम करना चाहेंगे पीछे नहीं हटेंगे जो क आपको देखना पड़ेगा आप सबसे पहले पॉजिटिव चीज़ों के गरवात करें तो आपका करियर अच्छा रहेगा अपने करियर के प्रती बहुत अच्छे से समाथ पित रहेंगे अपने काम को पूरा करना चाहेंगे जो भी हात में लिया है आपको अच्छी जॉब प्राक्त कर सकते हैं इस समयावदी में आप लिए लाव के चांसे बहुत अच्छे होंगे योगी मंगल की सीधी द्रस्टी लाव के भाव पर जा रहेंगी है तो लाव आपको मिलेगा चाहे वो प्रॉपर्टी से भी लाव मिलेगा आपको शेर मार्केट से भी आपको रहेंगी जब जरूरी रहेंगी यान तक की काम करते हैं उनके इंध रहे लेकिन साथ में मंगल आपको थोड़ा सा खर्चा भी देगा तो खर्चे से थोड़ा सा आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि खर्चा जादा ना हो अस्टम भाववे पर द्रस्टी डाल रहे हैं मंगल तो गुप्त धन की प्राक्ति का योग बनेगा और साथ में गुप्त चीजें को सीखने की तरफ आपका मन चलेगा उकड्साइंस हो गया तंत्र मंत्र हो गया जोतिश हो गया ऐसी चीजों पितरफ आपका मन रहेगा कि कैसे चीजें काम करती हैं आप उनकी तरफ जाना चाहेंगे उन बुक्स को आप पढ़ना चाहेंगे लेकिं थोड़ी से संतान के लिए अच्छा है संतान अकर विदेश जाना चाहती है तो वह जगूर प्राइब करें वहां उनको विदेश जाने का मौका मिलेगा विदेश से जुड़े को चाम करते हैं उनको अच्छे मौके लेंगे अपने बच्चों के साथ ज्यादा से ज्यादा वक बिताएं को आपके पास सबमार्णान की है जिकिए एस समय आपको उनके साथ वक्त बिताना ज्यदा अपके बच्चों की लिए तो उनके साथ you कि संटान का भाव भी है तो यहां थोड़ा सा आपको इहां रखने की दरुर आथज closer free आलाकि ग्यावी भाव के स्वामी आपके चौते भाव में हैं, जमीर प्रॉपर्टी से अच्छे लाग की उमीदे बनी हुई है, शेर मार्केट में भी आपके अच्छे विजर्ट यहां देखने को मिलेगे, प्रॉपर्टी से जुड़े हुए काहों में आप इंवेस्ट देखने को मिलने वालेैं प्रेव आपका बड़ेगा बढ़ेगा आपका किद्व, तो बर्वाक स्वामी ओर है, व्यार्यव भाव के स्वामी इच्छाओं के पल चपन्चनमे सब्सेरे हैं तो जरूरर चार्थ से बत करें विवाह की बातें पंप की सकती है क्योंकि अभी तो सूलिय का घोचल फिर आपके अस्टम में हो जाएगा तो जलूर प्राय करें आपका बात जो है वो बन सकती है अच्छा समय देखके आप इस बात की प्राय कर सकते हैं विवाहिक जीवन की बात करें तो ठीक ठाक रहेगा थोड़ा कही न कहीं जो चाफें बीदे हैं खर्चा ज़ोर बढ़ता दिख रहा है खर्चे का थोड़ा द्यान रखें और हैल्न का भी द्यान रखें बाकी यातरा आं नो का बड़ा अच्छा योग आपके लिए बना हुआ है और हम देखेंगे तो मंगल का गोचर आपके लिए अच्छा है चोटी-बोटी चीजों को आपको बस कंट्रोल करेंगे तो अच्छा रहेगा बाकि आपके बर्थफेस में मंगल की कंडिशन क्या है वो भी डिपेंड करत करते हैं यह भी आपके लिए अच्छा रहता बाकि आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं और चैनल पर पहरी वार आये हैं तो सब्स्क्राइब करके जाएं जै मादा देव